हेलो बच्चों, आज हम थर्ड क्लास की मैथ्स की वर्कशीट 28 करेंगे। इस वर्कशीट में पार्ट चौदह रुपए और पैसे के सवाल दिए गए हैं। बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए कितने नोट दाईं ओर के नोटों की रकम के बराबर होंगे? लिखो, एक करके दिखाया गया है। बच्चों, हमें बाईं तरफ सौ का नोट दे रखा है और दाईं तरफ पाँच सौ का नोट। अब कितने सौ के नोट मिलकर पाँच सौ बनाएंगे? पाँच सौ के नोट मिलकर पाँच सौ रुपये बनाएंगे, तो हमने बॉक्स में लिख दिया पाँच। अब हमें बताना है कि कितने बीस रुपये मिलकर दो सौ रुपये बनाएंगे, तो दस बीस के नोट मिलकर दो सौ रुपये बनाएंगे, तो बॉक्स में दस आ जाएगा। अब बताना है कि कितने दस के सिक्के मिलकर पचास रुपये बनाएंगे, तो पाँच दस के सिक्के मिलकर पचास रुपये बनाएंगे। कितने दस के नोट बीस के बराबर होंगे? दो दस के नोट बीस के बराबर होंगे। कितने पाँच के सिक्के दस के बराबर होंगे? दो पाँच के सिक्के दस के बराबर होंगे। दो पचास पैसे मिलकर एक रुपया बनाते हैं। यह पचास पैसे का सिक्का है। दो पचास पैसे के सिक्के मिलकर एक रुपये बनाते हैं। पचास पैसे को संख्या में एक बिंदु के बाद लिखकर दिखाते हैं, यानी पचास पैसा बराबर जीरो पॉइंट पाँच जीरो रुपये। सेकंड क्वेश्चन है, नीचे दिए नोटों और सिक्कों को मिलाकर कुल कितने रुपए होंगे लिखो। एक करके दिखाया गया है। सबसे पहले हमें 250, 5 और 50 पैसे मिलाकर बताने हैं कितने रुपए होंगे, तो वो रुपए होंगे दो सौ पचपन पॉइंट पाँच जीरो रुपये। नेक्स्ट में पाँच सौ, सौ, दस और बीस का सिक्का मिलाकर कितने रुपए होंगे? छः सौ तीस रुपये। अब बीस का एक नोट, बीस का दूसरा नोट, फिर दस का सिक्का और पाँच का सिक्का मिलाकर होंगे पचपन रुपये। फिर बीस का सिक्का, दस, दो और पचास पैसे मिलाकर होंगे बत्तीस रुपये पचास पैसे। थर्ड क्वेश्चन है, दी गई राशि किन नोटों और सिक्कों की मदद से बनाई जा सकती है, बताओ। एक करके दिखाया गया है। हमें राशि सबसे पहली वाली बनाकर दिखा रखी है एक सौ पच्चीस रुपये पचास पैसे। तो नोटों और सिक्कों की संख्या हो जाएगी एक सौ का नोट, एक बीस का नोट, एक पाँच का सिक्का और एक पचास पैसे का सिक्का। अब हमें बनाना है अस्सी रुपये पचास पैसे। तो पचास का नोट हो जाएगा, बीस का नोट हो जाएगा, दस का नोट हो जाएगा और पचास पैसे का सिक्का हो जाएगा। नेक्स्ट जो हमें रुपये बनाना है वो है एक सौ पचास रुपये। तो एक सौ का नोट ले लेंगे हम और एक पचास का नोट ले लेंगे, दोनों मिलकर डेढ़ सौ रुपये यानी एक सौ पचास रुपये बना देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खिलौनों की दुकान में कुछ खिलौनों की कीमत नीचे बताई गई है, इनको देखो और निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। हमें खिलौनों के रुपए भी दिखाए गए हैं कि कितने रुपए में कौन सा खिलौना मिल रहा है। अब इससे रिलेटेड फर्स्ट क्वेश्चन है, उस खिलौने का नाम लिखो जो सौ रुपये में खरीदा जा सकता है, तो वह खिलौना है भालू।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलौना गाड़ी की कीमत कितनी है? तो खिलौना गाड़ी की कीमत है अस्सी रुपये। नेक्स्ट है, नीचे दिए खिलौने को खरीदने के लिए आपको कितने रुपए देने होंगे? एक बत्तख और एक घोड़ा। एक बत्तख की कीमत है उनतीस रुपये पचास पैसे और एक घोड़े की कीमत है तैंतीस रुपये पचास पैसे। दोनों मिलकर तिरसठ रुपये बनाएँगे, यानी हमें तिरसठ रुपये देने होंगे, तब हम एक बत्तख और एक घोड़ा खरीद सकते हैं। नेक्स्ट है, एक रेलगाड़ी का इंजन, एक गाड़ी और एक बॉल। रेलगाड़ी के इंजन की कीमत है दो सौ रुपये और अस्सी रुपये है एक गाड़ी की कीमत और साथ में एक बॉल की कीमत है बीस रुपये। तो तीनों मिलाकर तीन सौ रुपये के पड़ेंगे। हमें तीन सौ रुपये दुकानदार को देने होंगे, तब हमें एक रेलगाड़ी का इंजन मिलेगा, गाड़ी मिलेगी और एक बॉल मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन रसीदों को पूरा करो। रसीदों में हमें जो एक बत्तख थी उसकी कीमत लिखनी है, फिर एक घोड़े की कीमत लिखनी है और कुल रुपए बताने हैं कितने हो जाएँगे। तो उनतीस रुपये पचास पैसे और तैंतीस रुपये पचास पैसे मिलकर तिरसठ रुपये बनाएँगे। ये एक रसीद हो गई जो जब हम एक बत्तख और एक घोड़ा खरीदेंगे तो दुकानदार हमें देगा और जिसमें लिखा होगा हमें कुल तिरसठ रुपये देने हैं। ऐसे ही एक इंजन, एक गाड़ी और एक बॉल की रसीद दुकानदार कैसे बनाएगा? एक इंजन दो सौ रुपये का, एक गाड़ी अस्सी रुपये की, एक बॉल बीस रुपये की, तो कुल रुपये हो गए तीन सौ और ये रसीद वो हमें दे देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस बिल को पूरा करो और प्रश्न का उत्तर दो। इस बिल को मैंने पूरा कर रखा है। कैसे? रसीद नंबर, हर बिल का एक रसीद नंबर ज़रूर होता है। ये रसीद नंबर उस रसीद का क्रमांक होता है। कुछ भी हो सकता है ये, तो यहाँ पर मैंने इसे कुछ भी लिख दिया है जो उस रसीद का क्रमांक है। दिनांक, जिस दिन ये रसीद बन रही है उस दिन की दिनांक यानी डेट लिखेंगे हम। हमें किताब जितनी हमने ली है उसकी संख्या है एक और एक किताब की कीमत है बारह रुपये पचास पैसे, तो बारह रुपये पचास पैसे जगह पर लिख दिया है। पेन, पेन हमने चार खरीदे हैं और एक पेन की कीमत है दो रुपये, तो चार पेन की कीमत हो गई आठ रुपये ज़ीरो ज़ीरो पैसे। अब रबड़, रबड़ मैंने दो खरीदी है, एक रबड़ की कीमत पाँच रुपये, तो रुपये और पैसे कितने हो गए दस रुपये ज़ीरो ज़ीरो पैसे। शॉर्पनर मैंने तीन खरीदे हैं, एक चीज़ की कीमत हो गई पाँच रुपये। कैसे पता चला? क्योंकि रुपयों में पंद्रह रुपये लिखा हुआ है, तो तीन जब खरीदेंगे तो पंद्रह रुपये देंगे। तो एक शॉर्पनर की कीमत हो गई पाँच रुपये, दो की हो गई दस और तीन की हो गई पंद्रह। इससे मुझे पता चला कि एक शॉर्पनर की कीमत हो गई पाँच रुपये। कॉपी, कॉपी मैंने दो खरीदी है, एक कॉपी की कीमत है सात रुपये पचास पैसे, तो दो कॉपियों की कीमत हो गई पंद्रह रुपये ज़ीरो ज़ीरो पैसे। तो कुल मिला के जो रुपये और पैसे आए वो आए साठ रुपये पचास पैसे। ऐसे हमारा ये बिल पूरा हो गया।
अब हमें बताना है, अगर कोई इस बिल के लिए सौ का नोट दे तो उसको कितने पैसे वापस मिलेंगे? अगर कोई सौ रुपये देता है तो चीज़ें आई हैं साठ रुपये पचास पैसे की तो सौ में से साठ रुपये पचास पैसे घटा करो। जब घटा करेंगे तो कितना बचेगा? उनतालीस रुपये पचास पैसे बचेंगे और ये दुकानदार हमें ये पैसे उनतालीस रुपये पचास पैसे वापस देगा। लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ रेलगाड़ी का किराया दिया गया है। इस तालिका को देखकर हमें निम्न प्रश्नों के उत्तर देने हैं। दिल्ली और मथुरा के बीच कितनी दूरी है? दिल्ली और मथुरा के बीच दूरी है 155 किलोमीटर। दिल्ली और आगरे के बीच कितनी दूरी है? दिल्ली और आगरे के बीच दूरी है 180 किलोमीटर। मथुरा और आगरा के बीच दूरी है 180 घटा 155 25 किलोमीटर। और दिल्ली से आगरे का किराया है 120 रुपये। अब दिल्ली से मथुरा जाने का तीन लोगों का किराया होगा पिचानवे को तीन से गुणा कर दो दो सौ पिचासी रुपये, क्योंकि मथुरा तक की एक जने की टिकट हमें पिचानवे रुपये की पड़ेगी, इसलिए तीन जनों की टिकट कितने की पड़ी? दो सौ पिचासी रुपये की। तो बच्चों, ये थी हमारी क्लास थर्ड की मैथ्स की वर्कशीट 28। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आपको आगे भी ऐसे ही वीडियोज़ मिलती रहें।